बार बार पेट में गैस बनती है, बार बार एसिडिटी हो जाती है, खूब डकारें आती हैं और सीने में तेज जलन होता है, तो सिर्फ एक चम्मच इस चूर्ण का खा लेना और फिर देखना पाँच मिनट में कैसे ये सभी परेशानियां गायब हो जाती हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल saral gharelu nuskhe में। दोस्तों, ये तो आप सभी ने सुना होगा कि सभी बीमारियों की शुरुआत हमारे पेट से ही होती है, यानी कि अगर हमारा पेट खराब रहेगा तो तरह-तरह की बीमारी आने में समय नहीं लगेगा। Sugar, blood pressure, thyroid, liver की खराबी, खून की कमी, कमज़ोर शरीर और स्किन डिजीज़, ये सभी बीमारियां आपको ज़िंदगी में कभी नहीं होंगी अगर आपकी पाचन क्रिया अच्छी रहेगी तो। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चूर्ण के बारे में बताऊंगा जिसे आप अपने घर पर आसानी से तैयार कर सकते हैं। ये चूर्ण सस्ता होने के साथ ही साथ बेहद ही ज़्यादा कारगर रहेगा पेट से जुड़ी इन सभी समस्याओं को समाप्त करने के लिए। तो आइए बिना किसी देरी के इस नुस्खे को जान लेते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 25 ग्राम खड़ा धनिया। दोस्तों, हम एक ऐसा चूर्ण बनाने जा रहे हैं जिसमें आपको सही मात्रा का ध्यान देना बेहद ही ज़रूरी होगा, तो ध्यान दीजिएगा। मैंने यहाँ पे 25 ग्राम खड़ा धनिया लिया है। इसके बाद आपको चाहिए होगा 25 ग्राम जीरा। इसके बाद आपको चाहिए होगा 10 ग्राम सौंठ का पाउडर। जो लोग डायबिटीज़ के पेशेंट नहीं हैं वे लोग इसमें 10 ग्राम मिश्री भी मिला सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि मिश्री शुद्ध होनी चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले आपको जीरे और धनिए को हल्का सा भून लेना है। इसके बाद इसे मिक्सी में बारीक पीस लेना है। जब इसका बारीक चूर्ण तैयार हो जाए तब हम इसे किसी खाली कटोरी में निकाल लेंगे। इसके बाद अब हम इसमें मिलाएंगे 10 ग्राम सौंठ का पाउडर, या फिर यूं समझ लीजिए 2 से 2.5 चम्मच हम इसमें सौंठ का पाउडर भी मिला लेंगे। इसी के साथ हम 2 से 2.5 चम्मच पिसी हुई मिश्री भी मिला सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मिश्री का प्रयोग आप तभी करेंगे जब आपको डायबिटीज़ की परेशानी नहीं रहेगी। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और बस ये चूर्ण तैयार हो जाएगा। अब इसका प्रयोग आपको करना कैसे है ये भी समझ लीजिए। दोस्तों, सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आपको इस नुस्खे का प्रयोग करना होगा। सुबह का नाश्ता करने के आधे घंटे के बाद आप इस चूर्ण को खा लीजिए। हल्के गुनगुने पानी के साथ अगर आप इसे खाएंगे तो ये और भी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। इसी तरीके से आपको दोपहर का खाना खाने के बाद और रात का खाना खाने के बाद इस नुस्खे को आधे घंटे के बाद एक चम्मच इसका खा लेना होगा। इस नुस्खे के प्रयोग से आपको सिर्फ 5 मिनट में ही पेट से जुड़ी सभी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। पेट में बार-बार गैस नहीं बनेगी, सीने में जलन नहीं होगी, बार-बार डकारें नहीं आएंगी और खाना भी अच्छी तरीके से पचेगा। दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। साथ ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़ मिस न कर पाएँ। तो दोस्तों, मैं मिलता हूँ कल आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।